दुर्ग जिले में लगातार मोबाइल गुमने की रिपोर्ट प्रार्थियों द्वारा विभिन थानों में दर्च कराई जा रही थी एंटी क्राइम एंड साइबर यूनिट दुर्ग द्वारा 114 नग मोबाइल बरामत किया गया सभी मोबाइलों को संबंधितों को वितरित करना प्रारंभ कर दिया गया वरिष्ट अधिकारियों के निर्देश पर एंटी क्राइम एंड साइबर यूनिट की टीम ने अथक महनत कर भिलाई राजनगाओं बालोद बेमितरा एवं राइपूर शेत्रों में चल रहे कुल 114 नग विधिन कमपनियों के मोबाइल जुमला कीमत लगभग 30 लाक रुपे का बरामत किया है गुम मोबाइल को रिकवर किया गया जिसकी बाजारी कीमत 30 लाक रुपे है करीब 25 से 30 प्रार्थी आये जिनको आज ये दे दिया गया है बांकी को दुर की फेस्बूप का पेज पर लगाया गया एम याई बांकी लोग को देदरे करके को फॉप आ जाएगा निश्यत रूप से बड़ी सफ़कता है क्योंकि मोबाइल चूरी गुम होना एक बहुत ही कसदाई होता है उसमें लोग के मोबाइल में पून बुक्स में टिल्स रहते हैं परसनल चीज़े रहती है निश्यत रूप से इसके रिकवरी से प्रार्शी काफे खुश्च है यह मोबाइल जो है अलग-अलग दुरू के जो सयादी यह बालोद बेमेतरा रावननद गाउं राइपूर रोजा बजार आफपास के छेत्रों से गुम मोबाइल थे इसको यहां पर रिकवर किया है पंदरा मोबाइल और हैं यहनके लॉग स्क्रीन नहीं खुले हैं तो तोटल बंट्वंटी नाइन रिकवर हुए थे वह पंदरा मोबाइल के विजैसे ही लॉग स्क्रीन खुलेंगा उनके भी अपडेट ही अपडेट पिये जाए